हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आखिर आज Moderna Vaccine पे बात करने की ज़रूरत क्यों पड़ी है, क्या आपने कभी सोचा है? अगर आप Moderna Vaccine के बारे में जानना चाहते हो तो आप हमारा ये पुराना वीडियो देख सकते हो। इसमें मैंने Moderna Vaccine के बारे में ए टू जेड बता रखा है कि आखिर कहाँ लगाते हैं, कब लगाते हैं, कितने डोज में लगाते हैं, किन लोगों को लगाते हैं, क्या Side Effect हो सकता है इस वैक्सीन का, कहाँ कहाँ पे ये वैक्सीन नहीं लगाया जा सकता है, क्या Contraindication होता है इस वैक्सीन का। आपको कुछ भी इंफॉर्मेशन चाहिए रिगार्डिंग Moderna Vaccine तो आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। लेकिन आज मैं आपके सामने डिस्कस करने जा रहा हूं कि आखिर Moderna Vaccine पे बैन क्यों लग गया है। यस, आपने बिल्कुल सही सुना है, Moderna Vaccine पे कुछ कंट्रीज में बैन लगा दिया गया है। तो आखिर ये बैन क्यों लगा है और किस एज ग्रुप में लगा है, ये मैं आपको आज डिस्कस करने जा रहा हूँ। प्लस अगर आपको हमारे चैनल की वीडियोस पसंद आती हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें एंड लाइक एंड शेयर करना ना भूलें ताकि ये आगे भी पहुंच सके। सबसे पहले ये खबर FranceFrance से आई थी। FranceFrance में 30 साल से नीचे वाले पेशेंट्स में इस वैक्सीन को मना कर दिया गया है लगाने को, इस वैक्सीन को बैन कर दिया गया है उन लोगों में जो 30 साल के नीचे हैं, जबकि पहले ये 12 साल से ऊपर वाले लोगों को लगाया जा रहा था। तो अचानक से ऐसा क्या हो गया कि 30 साल के नीचे वाले लोगों में ये लगाना बंद कर दिया गया है। एक्चुअली इसके पहले कुछ केसेस और रिपोर्ट किए गए थे Nordic कंट्रीज से। यस, Nordic कंट्रीज कहने का मतलब नॉर्थ यूरोपियन कंट्रीज, खासकर Denmark, Norway, Sweden, Finland, Iceland and कुछ और टेरिटरीज। वहाँ पे कुछ केसेस पेरिकार्डाइटिस के एंड Myocarditis के रिपोर्ट किए गए थे। यस, ये हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है जहाँ पे मायोकार्डियल सेल्स का, मायोसाइट्स का इन्फ्लेमेशन हो जाता है एंड सडन डेथ भी हो सकता है। तो ये चूंकि कुछ केसेस रिपोर्ट किए गए थे इस Moderna Vaccine के कारण, इसलिए 30 साल के नीचे इस वैक्सीन को बैन करा दिया गया है। FranceFrance में भी कुछ केसेस का आउटबर्स्ट हुआ था, देखा गया with period of time number of cases Myocarditis के एंड पेरिकार्डाइटिस के काफ़ी बढ़कर आए एंड खासकर उन लोगों में बढ़कर आए जिन्होंने इस वैक्सीन को लगवाया था। एंड उन लोगों में ये देखने को मिला है जो 30 साल से नीचे के थे। जो 30 साल के ऊपर थे उनमें सेफर आप देखोगे तो ये कहीं ना कहीं सेफ था, इस पर पेरिकार्डाइटिस Myocarditis के चांसेस कम हो रहे थे। तो अब क्वेश्चन ये उठता है कि आखिर वो लोग जिन्होंने फर्स्ट डोज मॉडर्ना लगा लिया है, mRNA Vaccine का पहला डोज लग चुका है, अब सेकेंड डोज नहीं लगाने को बोला जा रहा है, तो वो क्या करें? तो क्या करें का आंसर है, उनको बोला गया है कि आप यहाँ पे मिक्स एंड मैच खेल सकते हो। मिक्स एंड मैच के बारे में ज़्यादा अगर जानकारी चाहिए तो आप हमारे ये प्रीवियस वीडियो ज़रूर देखें, इसमें मैंने आपको सारी बातों को बताया है कि क्या होता है मिक्स एंड मैच। तो वहाँ पे मिक्स एंड मैच कहने का मतलब है कि आप फाइजर की वैक्सीन लगवा सकते हो सेकेंड डोज के रूप में। यस, फाइजर पे कोई बैन नहीं है, फाइजर पे अभी तक किसी भी तरीके का कंट्रोवर्सीज उठकर नहीं आया है। तो ये सारी बातें थी मॉडर्ना एंड फाइजर को लेकर। मैं चाह रहा था इस बात को आपको बता दूं ताकि कल को अगर आपको भी मॉडर्ना ऑफर किया जाए तो आप डिसाइड कर सकें, आप जज कर सकें कि क्या आपको लगवाना चाहिए या नहीं। रह गई इस वैक्सीन से या किसी भी और वैक्सीन से रिलेटेड क्वेश्चन आप हमें कमेंट बॉक्स में डालेंगे, आपको आंसर मिल जाएगा। Thank you.